long sleeves design बनाने के लिए हमने एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लिया है, जिसकी लंबाई चौदह इंच और इसकी चौड़ाई साढ़े बारह इंच है। कपड़े पे हमें इस्त्री की सहायता से बाकरम को ऐसे चिपका देना है और यहाँ से हमें दो इंच की चौड़ाई नापनी है और लाइन अप कर लेनी है। दो इंच की चौड़ाई के बगल में हमें चार लाइन खींचनी है, जो कि एक एक इंच की चौड़ाई पे है। अब पहले वाले लाइन पे हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इस्त्री करके इसके ऊपर एक बराबर में यहाँ पर सीधी सिलाई चला लेनी है। तो इस तरीके से आपको भी सीधी सिलाई चला लेनी है। दूसरे वाले लाइन पे हम कपड़े को बिल्कुल इसी तरीके से फोल्ड करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर ऐसे फोल्ड करेंगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। केवल एक पॉइंट की दूरी पे हमें ऐसे सिलाई चलानी है, ज़्यादा गैप नहीं रखना है हमें। सारे लाइन पे हम बिल्कुल इसी तरीके से कपड़े को फोल्ड करते हुए इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए हमने ऐसी पांच लाइन बनाकर तैयार कर ली है। अब हमें क्या करना है, यहाँ से हमें ढाई ढाई इंच की चौड़ाई नापते हुए टिक लगा लेनी है। तो ऐसे हम ढाई ढाई इंच की चौड़ाई नाप कर टिक लगा लेंगे। टिक लगाने के बाद स्केल की सहायता से हम हल्का हल्का लाइन अप करेंगे। ये देखिए आपको अच्छे से हल्का हल्का लाइन अप करना है जहाँ जहाँ हमने टिक लगाया है ढाई इंच की चौड़ाई पे। अब हम इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। तो सबसे पहला सिलाई हमें यहाँ पर चलाना है। ये देखिए ऐसे हमें सीधी सिलाई चला देनी है। फिर कपड़े को ऐसे घुमाते हुए इसके ऊपर डबल सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट करके यहाँ किनारे की साइड में कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है, जिससे हमारा बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन बनकर तैयार होगा। अब हम इस वाले लाइन के ऊपर सिलाई चला लेंगे। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है। अब हम यहाँ पे सिलाई को स्टॉप करते हुए कपड़े को ऐसे घुमाकर सिलाई को डबल कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से एक बार इस साइड में हमें डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलानी है और एक बार इस साइड में हमें डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलानी है, जिससे हमारा ये डिज़ाइन इजीली तैयार हो जाएगा। ये देखिए इस लाइन को ऐसे कंप्लीट करने के बाद अब हम किनारे की साइड से यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो एक बराबर में ऐसे लाइन अप करेंगे और सीधी कट कर लेंगे। अब हमें इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। यहाँ से हम अच्छे से बराबर में फोल्ड कर लेंगे। बराबर में फोल्ड करने के बाद अब हम इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे।
इस लाइन को कंप्लीट करते हुए हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें चौकोर शेप में दो कपड़ा लेना है। एक कपड़े में हम ऐसी छोटी छोटी ढेर सारी कटिंग कर देंगे। ऐसी ढेर सारी कटिंग करने के बाद अब हम फिंगर की मदद से कपड़े को हल्का सा रोलिंग करेंगे ऐसे, और चौकोर शेप के दूसरे कपड़े में हम ऐसे इसे लगाते हुए अच्छे से लॉक कर लेंगे। अब पीछे की साइड से हमें धागे से अच्छे से लॉक कर लेना है इसे, जिससे हमारा पोतली वाला डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाएगा। ऐसी हमें ढेर सारी डिज़ाइन बना लेनी है, जो कि हमने ऐसी ढेर सारी डिज़ाइन बना ली है। अब हमें सारे डिज़ाइनों को इस वाले डिज़ाइन में यहाँ पर ऐसे लगाना है। थोड़ी थोड़ी दूरी पे हमें पोतली वाले डिज़ाइन को ऐसे लगाते हुए इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेना है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। अब हमें आस्तीन का कपड़ा लेना है। आस्तीन की लंबाई हमने सत्रह इंच ली है और इसकी चौड़ाई एक साइड से साढ़े नौ इंच है। कपड़े को ओपन करते हुए हम कपड़े में यहाँ पर छोटे छोटे चुनट बना लेंगे ऐसे। बड़ा बड़ा चुनट हमें नहीं बनाना है, एकदम छोटा छोटा वाला चुनट होता है वो वाला हमें चुनट बनाना है। तो इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। अब हमें अपनी चुनट की चौड़ाई नापनी है कि हमारा चुनट वाला कपड़ा कितना चौड़ा है। तो जितना हमारा डिजाइन का चौड़ाई है उतना ही हमारा चुनट वाले कपड़े का चौड़ाई होना चाहिए, तो हमारा चौड़ाई सेम है। तो अब हमें चुनट वाले कपड़े पे डिज़ाइन को लगाना है। तो ये देखिए पोतली वाले डिज़ाइन को हम ऐसे फोल्ड करेंगे। यहाँ से इसे फोल्ड करते हुए चुनट वाले डिज़ाइन के ऊपर हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे। अब हम इसके ऊपर की साइड से सिलाई चलाएंगे। डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें कि डिज़ाइन के ऊपर आपको डायरेक्ट सिलाई नहीं चलानी है, हल्का हल्का और धीरे धीरे आपको सिलाई चलाना है, क्योंकि नीचे के साइड में जो हमारा पोतली वाला डिज़ाइन है वो थोड़ा मोटा है, तो इसलिए आपको इसके ऊपर धीरे धीरे सिलाई चलानी है। तो ये देखिए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर ली है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें क्या करना है, डिज़ाइन में हमें मोती लगाना है। ऊपर के साइड में हमने पोतली वाली डिज़ाइन लगाई है और नीचे के साइड में हमें ऐसे गोल्डन कलर की मोती लगा देनी है सुई धागा की मदद से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching my video.